हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Paradise Educator चैनल में। हम हैं वो जो देते हैं आपको कंटेंट दैट मैटर्स। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें, जिससे आप हमारी कोई भी नई वीडियो मिस ना कर पाएँ। साथ ही साथ इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, जिससे आप वो समझ जाएं जो मैं आपको समझाने की कोशिश करना चाहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम Energy Audit को समझेंगे, तो चलिए समझते हैं Energy Audit क्या है। इसको समझने के लिए इस परिभाषा को ध्यान से पढ़िए। An energy audit is a depth study to determine how and where the energy is being utilized and converted from one form to another. ये सेंटेंस ये कहना चाह रहा है कि एनर्जी की डीप स्टडी करना मतलब एनर्जी कहाँ और किस प्रकार उपयोग में आ रही है, इसी के अध्ययन को Energy Audit कहते हैं। चलिए इसे एक Real Life एग्जाम्पल से समझते हैं, लेकिन एग्जाम्पल समझने से पहले ये समझिए, less energy use is equal to more savings. इस फंडे का उपयोग अपने जीवन में लाइए, एनर्जी बचाइए, साथ ही साथ अपनी जेब में छेद होने से भी बचिए। अब चलते हैं अपने उदाहरण की तरफ। Energy Audit को समझने के लिए कुछ देर के लिए आप अपने आप को किसी इंडस्ट्री का एनर्जी ऑडिटर इमेजिन कर लीजिए, लेकिन ध्यान रहे कि सिर्फ आपको इमेजिन करना है, तो आपको उस इंडस्ट्री के लिए ये सारे कार्य करने पड़ेंगे। जैसे पहला, systematic and deep study of production of energy. कहने का मतलब कि आपको उस इंडस्ट्री में जिस ऊर्जा की खपत हो रही है वो ऊर्जा कहाँ से, कैसे और किस प्रकार प्रोड्यूस की जा रही है, इसका अध्ययन करना पड़ेगा। दूसरा, total cost calculation in production of energy. जितनी भी एनर्जी का प्रोडक्शन हुआ है उसको प्रोड्यूस करने में टोटल कॉस्ट कितनी आई है ये पता करना। तीसरा, it emphasize on where and in how much percentage energy is utilized in any equipment. मतलब कि उस इंडस्ट्री में जितनी भी मशीन है वो सारी मशीन कार्य करने के लिए कितनी एनर्जी यूटिलाइज कर रही हैं, इसका पता करना। चौथा, estimation of how much energy gets wasted. अब जब मशीन वर्क कर रही है तो ज़रूर कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी वेस्ट भी हो रही होगी, तो कितनी एनर्जी वेस्ट हो रही है इसकी कैलकुलेशन करना भी Energy Audit के अंदर आता है।
पांचवा, how to increase the efficient use of energy by reducing the cost of production. ये पॉइंट Energy Audit का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो कह रहा है कि हम किस प्रकार एनर्जी प्रोडक्शन की कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं और साथ ही साथ इस एनर्जी को बिना किसी वेस्टेज के एफिशिएंटली यूज कर सकते हैं। इस पॉइंट को ध्यान में रखना एनर्जी ऑडिटर का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। अब ध्यान से सुनिए, जितने भी पॉइंट्स अभी आपने ऊपर समझे हैं, एक एनर्जी ऑडिटर को इन्हीं सब पॉइंट्स के अकॉर्डिंग वर्क करके डेटा मेंटेन करना पड़ता है और इसी रिकॉर्ड को वो अपने हायर अथॉरिटीज़ को पास ऑन कर देता है, जिससे कि हायर अथॉरिटीज़ नेसेसरी स्टेप्स उठाकर अपनी इंडस्ट्री का प्रॉफिट बढ़ा सकें। अब आइए देखते हैं कि हमारा एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट, जिसे मिनिस्ट्री ऑफ पावर्स ने 2001 में पास किया था, वो Energy Audit को किस प्रकार से डिफाइन करता है। According to Energy Conservation Act of 2001, Energy Audit is defined as the verification, monitoring and analysis of use of energy, including submission of technical report containing recommendation for improving any energy efficiency with cost benefit analysis. So here it is mainly written that this act mainly focus on verification, monitoring, analysis of use of energy, and also it includes the submission of overall report so that energy efficiency gets improved. हम इस सीरीज की आगे आने वाली वीडियो में need and scope of Energy Audit की बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।